नमस्कार, मैं हूं रचना और आप देख रहे हैं वाइस न्यूज 18। आइए बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से।
जैकेट मैं आशीष त्यागी, छात्र संघ अध्यक्ष केजी कॉलेज मुरादाबाद, युवजन सभा, पूर्व युवजन सभा प्रभारी, प्रदेश सचिव।
अपना परिचय दीजिए। क्या रणनीतियां चल रही समाजवादी पार्टी को लेकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में?
<clears throat> पहले तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहता हूँ कि आपने <clears throat> जो आज की स्थिति है चुनाव को, बेरोजगारी को लेकर के, उसके लिए आपने आज हमसे समय दिया हमारे लिए।
क्या लगता है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अखिलेश जी कितना सक्सेसफुल दिख रहे
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से अभी अट्ठावन सीटों पर चुनाव हुआ है पहले चरण में, उसमें साफ दिख रहा है कि समाजवादी पार्टी सरकार में आ रही है।
हैं? समाजवादी पार्टी के जो नेताजी के आपके जो भी स्लोगन्स हैं, क्या लगता है कि वो कामयाब स्लोगन्स है या फिर ये भी हवाई दावे हैं जैसे भारतीय जनता पार्टी के थे?
भारतीय जनता पार्टी के तो कोई काम पूरे हुए ही नहीं, वो तो जुमले थे और हवाई वादे तो भारतीय जनता पार्टी का करने का काम है। 2014 से लेके इन्होंने जुमले ही दिए हैं, गरीब को, मजदूरों को, युवाओं को, सभी को जुमले ही दे करके अपना सरकार में रहे हैं ये। लेकिन माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, अखिलेश जी ने दो दो हज़ार बारह में बोला था, वो उन्होंने 2017 तक पूरा किया। चाहे यमुना एक्सप्रेस भी ले लीजिए आप, बाईस महीने में बनाया माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, हाई कोर्ट बनाया और बस अड्डे बनवाए और आपका कितना लखनऊ में काम कराया।
युवाओं के लिए क्या करेंगे आपके लोग?
नहीं, युवाओं के लिए माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने पहले भी 2012 वाले उसमें सरकार में युवाओं को नौकरी दी है। हमेशा
आने वाले समय में क्या आपकी घोषणा है, कितने युवाओं को रोजगार मिलेगा?
माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो बोला है युवाओं को नौकरी देने के लिए, वो पूरा करेंगे।
क्या लगता है कि आपकी सरकार बन पाएगी या फिर आप लोग बस ऐसे ही विपक्ष की ही राजनीति करते रहेंगे?
अभी तो बाबा की गर्मी 2000, जो बाबा की गर्मी निकली अभी पहले चरण में, वो तो पहले चरण में ही हिसाब दिख रहा है कि सरकार समाजवादी पार्टी की माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
उत्तर प्रदेश को क्या संदेश देना चाहते हैं? पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आप युवा नेता हैं और युवाओं की धड़कन है, आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं तो हमेशा बस यही कहना चाहूंगा सभी अपने बड़े भाई एवं छोटे भाई एवं माताएं मातृशक्ति से कि जो अभी पहले चरण की वोटिंग हुई है उसी को देखते हुए आगे की जो चरण रह गए हैं, अभी छह चरण रह गए हैं, उन्हीं में युवा और सभी लोग बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पक्ष में वोट करें और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएं।
किसान जिस प्रकार से जाट समुदाय, किसान समुदाय, जयंत चौधरी और आपके गठबंधन पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, आपको क्या लगता है कितनी सीटें निकल जाएंगी पश्चिमी उत्तर प्रदेश से?
नहीं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हम करीब पचास प्लस पे सीटें ला रहे हैं।
केवल एक चरण की बात कर रहे हैं या फिर सब चरण?
नहीं, सिर्फ मैं पहले चरण की बात कर रहा हूँ, अट्ठावन सीटों पर चुनाव हुआ।
कितनी सीटें टोटल आप लगभग आने वाली है इस बार? आपकी युवा शक्ति, आप तो युवाओं से जुड़े हुए नेता हैं, तो आपको क्या लगता है कितनी सीटें?
नहीं बिल्कुल, नहीं बिल्कुल सही बात है। युवा हमेशा माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ जुड़ा रहा है और हमेशा अभी भी जुड़ा हुआ है और युवा बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहा है और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पक्ष में वोटिंग भी कर रहा है। पहले चरण 403 में हम माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जिस तरीके से बताया था और बोला है कि हम साढ़े तीन सौ प्लस ला रहे हैं, तीन सौ पचास प्लस।
403 में कितनी सीट? धन्यवाद सर।